व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक इजिप्शियन राइटर Naguib Mahfouz की बहुत ही famous short story The Mummy Awekens, जो 1939 में अरेबिक में पब्लिश हुई और बाद में इसे ट्रांसलेट किया गया। Naguib Mahfouz 1911 में इजिप्ट में एक मुस्लिम घराने में पैदा हुए और इन्होंने बहुत ही स्ट्रिक्ट इस्लामिक इन्वायरमेंट में परवरिश पाई। एक इंटरव्यू में उन्होंने खुद बताया कि इस तरह की फैमिली में एक आर्टिस्ट का इमर्ज होना तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। महफूज मज़ीद बताते हैं कि 1919 के रेवोल्यूशन ने उनके जहन पर गहरा असर किया। जब ब्रिटिशर्स ने इजिप्ट पर अपना कब्ज़ा जमाने की कोशिश की तो 1919 में इजिप्शियन रेवोल्यूशन हुआ। उस वक्त महफूज की उम्र सिर्फ सात साल थी। वो विंडो से बाहर ब्रिटिशर्स को फायरिंग करते हुए देखते थे और उनके जहन पर इसका गहरा असर हुआ। 1930s में उन्होंने अपना राइटिंग करियर शुरू किया। एग्जिस्टेंशियलिज्म और सोशल जस्टिस जैसे थीम्स पर लिखा और इजिप्ट के कल्चर को हाईलाइट किया। Naguib Mahfouz वो वाहिद इजिप्शियन राइटर हैं जिन्हें 1988 में नोबेल प्राइज़ दिया गया। इन्होंने 35 नॉवेल्स, 350 शॉर्ट स्टोरीज, 26 स्क्रीन प्लेज और इजिप्शियन न्यूज़पेपर में हंड्रेड्स ऑफ कॉलम्स लिखे। अगर बात करें कि ये शॉर्ट स्टोरी क्यों लिखी गई, इसके लिखने का क्या पर्पस यानी क्या मकसद है, तो महफूज ने इस स्टोरी में इजिप्शियन कल्चर की बात करते हुए इसे सुप्रीम ज़ाहिर किया है कि किस तरह डिफरेंट नेशंस ने इजिप्ट पर अपना कब्ज़ा जमाने की कोशिश की और बहुत सारी कॉलोनियल पॉलिसीज़ इम्प्लीमेंट की गई। सिक्सटीन सेंचुरी में तुर्कों ने इजिप्ट पर अपना कब्ज़ा जमाया और ये ऑटोमन एम्पायर के इकोनॉमिक इंटरेस्ट का सेंटर बन गया। फिर 1798 में एक French political leader Napoleon Bonaparte अपने साथ सोल्जर्स का एक ग्रुप लेकर यहाँ आ गया ताकि ब्रिटिशर्स को इंडिया तक पहुँचने से रोका जा सके और इजिप्ट पर अपनी हुकूमत कायम कर ली जाए, जिससे फ्रांस की पावर में इजाफा होगा। लेकिन नेपोलियन का ये प्लान काम ना किया और 1801 में उसे इजिप्ट छोड़कर जाना पड़ा। तुर्कों ने अपना कंट्रोल रीगेन करने की कोशिश की, लेकिन अब ब्रिटिश इन्फ्लुएंस बढ़ गया था और अंग्रेज़ों ने अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी तक यहाँ राज किया। अगर बात करें इस स्टोरी के मेजर थीम्स की, तो सबसे पहले है कॉलोनियलिज्म, कि किस तरह डिफरेंट नेशंस ने इजिप्ट पर कब्ज़ा जमाने की कोशिश की और बहुत सारी कॉलोनियल पॉलिसीज़ इम्प्लीमेंट की गई। फिर है पावर शिफ्ट, कि किस तरह पावर एक हाथ से दूसरे हाथ में शिफ्ट हो रही थी। स्लेव्स मास्टर्स बन चुके थे और मास्टर्स स्लेव्स बन गए थे। यूँ स्लेवरी का थीम भी हमें नज़र आएगा। फिर है क्लास सिस्टम, कि सोसाइटी अपर और लोअर क्लास में डिवाइड हो चुकी थी। पावर अरिस्टोक्रेटिक लोगों के पास थी और गरीब लोग स्लेवरी में ज़िंदगी गुजार रहे थे।
ये कहानी बेयकीनी की एक लहर से शुरू होती है, लेकिन यकीन की लहर पैदा करने के लिए नरेटर अपनी नरेशन प्रोफेसर डारियन पर शिफ्ट करता है, जो विटनेस है और कहता है कि शायद वो यकीन ना करता, लेकिन उसने सारे वाक़यात अपनी आंखों से देखे हैं। लिहाजा ये story narrator to narrator technique में लिखी गई है, यानी प्रोफेसर डारियन ये स्टोरी नरेटर को सुनाता है और नरेटर हमें। प्रोफेसर डारियन बताता है कि एक बार उन्होंने महमूद पाशा का मेंशन विज़िट करने का इरादा किया। उनके साथ दो लोग और भी थे, डॉक्टर पियर और सौरक। पाशा इजिप्ट के अमीर तरीन लोगों में से था और उसकी मल्टी डायमेंशनल पर्सनालिटी थी। पाशा की ओरिजिन तुर्क थी, नेशनैलिटी इजिप्ट और उसका टेस्ट फ्रेंच था। उसने अपने घर को भी फ्रेंच आर्ट से डेकोरेट किया हुआ था और जो वक्त उसने फ्रेंच स्काई नीचे गुजारा था वो उसकी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत वक्त था। ये बहुत सारे फ्रेंच लोगों से मिलता है, उनके साथ दोस्ती करता है और उनसे बात करना पाशा को बहुत अच्छा लगता था। पाशा एक फ्रैंकोफाइल पर्सनालिटी थी, यानी फ्रेंच लवर था। लिहाजा ये तीनों महमूद पाशा के मेंशन में आते हैं। वहाँ सारक्स पाशा को कहता है कि क्यों ना तुम इस मेंशन को फ्रेंच म्यूज़ियम में बदल दो। पाशा ना तो इजिप्शियंस को पसंद करता था और ना ही उनके ओपिनियंस उसे अच्छे लगते थे। तो कहने लगा कि मैं इस म्यूज़ियम को उठाकर पेरिस में भी ले जाऊं तो यहाँ के लोगों को फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि इन लोगों के पास ऐसा कोई राइट नहीं है। फिर एक बार पाशा के स्लेव्स मिलकर किसी दूसरे स्लेव को मार रहे होते हैं। जब पाशा मारने की वजह पूछता है तो वो बताते हैं कि इसने डॉग के आगे से गोश्त का टुकड़ा उठाया है। वो स्लेव कहता है कि मुझे बहुत भूख लग रही थी, मैंने कई दिनों से खाना नहीं खाया था, इसलिए जब ज़मीन पर पड़ा गोश्त का टुकड़ा देखा तो उठाकर खा लिया। लेकिन पाशा इस स्लेव को बहुत मारता है और इसे पुलिस के हवाले कर देता है। फिर महमूद पाशा प्रोफेसर डारियन के साथ अपने गार्डन की तरफ चल पड़ता है, जहां कुछ खुदाई हो रही थी। पाशा प्रोफेसर डारियन को बताता है कि कुछ दिन पहले उसके पास जदुल्ला नाम का एक आदमी आया था और उसने बताया था कि इस गार्डन में कोई ख़जाना छुपा हुआ है, लिहाजा उसी को वो खोद रहा है। वो लोग उसी तरफ जा रहे होते हैं कि एक मुलाजिम आकर पाशा को बताता है कि जदुल्ला आपको बुला रहा है, उसे कुछ मिला है। पाशा और प्रोफेसर दारियन जल्दी से जाते हैं और देखते हैं कि वहाँ एक बहुत बड़ा पत्थर पड़ा हुआ था और जब वो पत्थर को पीछे करते हैं तो उन्हें कोई ख़जाना नहीं मिलता बल्कि सीढ़ियाँ नज़र आती हैं। जब वो सीढ़ियों से उतर कर नीचे जाते हैं तो उन्हें एक इजिप्शियन किंग जनरल हुर का टॉम्ब नज़र आता है। वो देखते हैं कि इस टॉम्ब में तीन ममीज़ थीं, यानी तीन सूखी हुई लाशें पड़ी थीं और उनमें से एक मम्मी जनरल हुर की थी।
थोड़ी देर के लिए रोशनी होती है जैसे कोई परिंदा अंदर आया हो। ये हुर की सोल थी जो अंदर आई थी। फिर इसके बाद अचानक से अंधेरा हो जाता है और हुर की मम्मी बात करने लगती है। मम्मी पाशा को स्लेव कहती है और मम्मी का चेहरा बिल्कुल उस आदमी जैसा था जिसको पाशा ने थोड़ी देर पहले मारा था और पुलिस के हवाले किया था। मम्मी पाशा से पूछती है कि तुम मेरे लोगों के साथ बुरा सलूक क्यों कर रहे हो? Have slaves becomes masters and masters slaves? यानी क्या स्लेव्स मास्टर्स बन चुके हैं और मास्टर्स स्लेव्स बन गए हैं? फिर मम्मी दहाड़ना शुरू कर देती है। पाशा से ये रोरिंग आवाज़ सुनी नहीं जाती और वो खौफ से मर जाता है। उसके साथ दो और स्लेव्स भी थे, वो भी मर जाते हैं। लेकिन प्रोफेसर डारियन के साथ शायद कोई मोजज़ा हुआ था, वो ज़िंदा बच जाता है। यहीं पे ये स्टोरी एंड होती है। Naguib Mahfouz इस फ्रैंको टर्किश करेक्टर के ज़रिए इजिप्ट के कल्चर को बहुत हाई कर देता है। अगर बात करें इस स्टोरी के इम्पोर्टेंट सिंबल्स की, तो मम्मी की अवेकनिंग सिंबलाइज करती है इजिप्शियन कल्चर के राइज होने को, जबकि पाशा की डेथ सिंबलाइज करती है फ्रेंच और टर्किश कल्चर की एंडिंग को। व्यूअर्स, इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching.